तो दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो जो Xiaomi है ना, इस समय काफ़ी सारी चीज़ें कर रही है। जैसे कि बताता हूँ, सबसे पहली चीज़ तो है वो लोग कार बना रहे हैं, डेफिनेटली वो लोग कार में काम कर रहे हैं और आने वाले समय में कंफर्म करा है उन्होंने कि एक इलेक्ट्रिक कार निकालेंगे 21 या 22 तक निकाल देंगे वो लोग अपनी इलेक्ट्रिक कार, टेस्ला जैसे इलेक्ट्रिक कार, लेकिन इंडिया में नहीं होगी, वो चाइना के अंदर ही देखने को मिलेगी। इसके साथ सबसे बड़ी चीज़ ये कि जो Xiaomi है ना, वो अभी ग्लोबली chip shortage जो होती है ना उसका शिकार हो चुकी है। chip shortage के बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया अपने कुछ वीडियोस के अंदर कि क्या हुआ है कि काफ़ी सारी जो चिप्स ऑफ फैब्रिकेशन होना था वो उस तेज़ी से नहीं हो पा रहे जिस तरीके से डिमांड बढ़ गई, और काफ़ी लंबे समय तक जो फैक्ट्रीज और जो फैब्रिकेशन प्रोसेस जो प्लांट्स थे वो जब क्लोज रहे तो उसके चक्कर में जो काफ़ी सारी जो रहती है ना चिप्स, उसकी जो सप्लाई है वो काफ़ी कम है और जो डिमांड है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसका इंपैक्ट ये पड़ा, काफ़ी सारे जो कंपनी अपने फ़ोन जो प्रोडक्ट्स अब जो लॉन्च करना चाहते हैं उन्हें लॉन्च करने में दिक्कत आ रही है, और अगर प्रोडक्ट्स अगर वो लॉन्च कर भी रही है तो उसकी क्वान्टिटी उस कैटेगरी मतलब उतने लेवल पर उसकी अवेलेबिलिटी हो नहीं पा रही है। स्नैपड्रैगन ने भी इसको फेस किया है, Samsung ने भी इसे फेस किया है, जहां पे वो गैलेक्सी जो नोट होता है उनका, उसको उन्होंने अभी डिसकंटिन्यू कर दिया 2021 के लिए, वैसी खबर हमें सामने आई थी। इसके साथ ही Xiaomi ने यह हिंट दिया कि इससे क्या इंपैक्ट पड़ सकता है कि अपकमिंग जो दूसरे फ़ोन्स वो लॉन्च करें उनके प्राइसेस वो इंक्रीज कर सकते हैं, क्योंकि ग्लोबल लेवल पे जो chip shortage हो रही है उसका नतीजा ये। तो देखते हैं कि इससे क्या रहता है। इवन ऐसी बात नहीं मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री इससे इम्पैक्ट हुई है, पीसी इंडस्ट्री, कंप्यूटर्स, यहाँ तक कि अगर आप बात करें gaming console, PlayStation 5, Xbox की, तो वहाँ पर भी देखा तो उनका भी जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी लिमिटेड क्वांटिटीज़ में हो रहा है। ग्लोबल chip shortage है, यहाँ तक कि जो ग्लोबल chip shortage जो चल रही है ग्लोबल लेवल पे, उसके कारण जो नई कारें हैं ना उसके प्रोडक्शन में भी दिक्कतें आई, यानी कि कार मैन्युफैक्चरिंग जो होती है ना वो भी काफ़ी बड़ी इंपैक्ट हुई है। तो देखा तो हर कोई इंपैक्ट हुआ है, आने वाले छः महीने लगेंगे इसको थोड़ा उभरने में, फिर देखते हैं आने वाले समय में क्या रहता है। लेकिन इसी के साथ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये भी है यहाँ पे कि ऐसा लग रहा है कि जो Xiaomi है शायद अपना खुद का एक प्रोसेसर भी निकाल रही है। अब देखते हैं क्या रहता है, ऐसा कुछ उन्होंने हिंट भी दिया है और आने वाले समय में आपको Xiaomi की तरफ से नया सर्ज प्रोसेसर आया था 2018 में लास्ट टाइम, तो देखते हैं कि अब आने वाले समय वो सर्ज एस वन का जो सक्सेसर होता है क्या वो निकालते हैं कि नहीं निकालते। और इसके साथ ही एक और काफ़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन पता चली है कि वो मी मिक्स सीरीज होती है ना उसे वापस लाने वाले, इस बार उसे शायद फोल्डेबल वाले उसके अंदर कहीं ना कहीं उसे लेके आए। अभी क्या कर रही है जो Xiaomi है ना वो बहुत ही बड़ा एक मेगा प्रोडक्ट लॉन्च करने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ को। अब वहां पे देखा जाए तो काफ़ी सारी चीज़ें अनवील करेंगी, मी मिक्स होगा, कह रहे हो उसके अंदर आपको पहली बार लिक्विड लेंस टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी, मतलब एक लिक्विड को ऐसा लेंस की तरीके से यूज़ करें जिससे कारण मतलब लेंस है लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल है और उसको जो फोकस वगैरह कर सकते हो उसमें काफ़ी अच्छे तरीके से कर सकते हो। बेसिक कंसेप्ट ये है, देखते क्या रहता है। इसके साथ ही मी इलेवन अल्ट्रा है, यानी कि अभी एक अपकमिंग इवेंट होने वाला है इसी मंडे को, उस दिन काफ़ी सारे जो प्रोडक्ट्स है वो लोग अनाउंस करने वाले हैं। खैर ये एक बात हो जाती है। तो सारी बातें हमने Xiaomi की तो ख़त्म कर दी, इसके साथ ही बात करते हैं Qualcomm Snapdragon की। अब Qualcomm Snapdragon ने अपना एक नया चिपसेट अनाउंस किया, वो है Qualcomm Snapdragon 780G।
ये एक 5G चिपसेट होने वाला है, सेवन सिक्सटी फाइव जी और सेवन सिक्सटी एट जी आए थे, जो कि सेवन सिक्सटी एट जी उसका ओवरक्लॉक वर्जन था, उसी का ही एक मतलब क्या किया उन्होंने, इसी का सक्सेसर लेके आए सेवन एट्टी जी नाम से। और देखा तो स्नैपड्रैगन एट एटी एट के काफ़ी सारे जो फीचर्स हैं ना, ये अब अपने अंदर लेके आ रहा है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो देखते हैं कि आने वाले समय में क्या रहता है। लेकिन हाँ, इसके अंदर काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स ये मिल रहे हैं कि आपको थोड़े से अफोर्डेबल प्राइस में जो बजट गेमिंग फ़ोन्स आ रहे हैं उनको ये सपोर्ट कर सकता है, यानी कि वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ के डिस्प्ले का भी इसके अंदर सपोर्ट रखा हुआ है इसके अंदर, और भी काफ़ी सारी चीज़ें, यहाँ तक कि क्वालकॉम के X fifty three five G modem को भी सपोर्ट करता है। और इसके अंदर आपको सब सिक्स गीगा हर्ट्ज़ का जो 5G होता है ना, उसका सपोर्ट देखने को मिलता है। और हाँ, ये जो चिपसेट है भी फाइव एन एम की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, काफ़ी अच्छा चिपसेट हो जाता है। मतलब स्नैपड्रैगन एट एट्टी एट है, फिर उसके नीचे एट सेवेंटी है, तो फिर उसके नीचे सात सौ अस्सी जी। देखने वाली बात होगी सात सौ अस्सी जी के साथ इंडिया में पहला फ़ोन कौन सा लॉन्च होता है। सेवन सिक्सटी फाइव जी हमें देखने को मिला था नॉर्ड के अंदर। तो देखते हैं आने वाले टाइम में क्या रहती है इसकी कहानी। इसके साथ ही बात कर तो काफ़ी इंटरेस्टिंग news ये है Samsung की तरफ से अपना गैलेक्सी S20 FE का जो 5G वर्जन होता है वो लॉन्च करने वाले। मतलब आप ऐसा समझ सकते हैं कि अगले हफ्ते लॉन्च होने वाले S20 FE दोबारा से, लेकिन S20 FE के सारे वही फीचर रहेंगे। लेकिन जो हम डिमांड कर रहे थे ना कि एक्सिनोस क्यों दिए, स्नैपड्रैगन देते तो अच्छा होता, लेकिन अब उसमें स्नैपड्रैगन भी देने वाले, ये काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। S20 FE काफ़ी सही था, फ़ोन भी काफ़ी अच्छा था। इवन MKBHD ने उसे one of the best phones में भी बोला था कि ऑलराउंडर एक फ़ोन आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन वैसे ही अगर हम बात करें S20 FE 5G की, तो जी हाँ, ये भी काफ़ी कमाल का हो सकता है। मतलब Qualcomm Snapdragon 865 आ रहा है, 5G आ रहा है, चालीस हज़ार के आसपास इसकी कीमत हो सकती है। Samsung है थोड़ा सा प्रीमियम चार्ज करेगी, देखते हैं एग्जैक्टली इसकी प्राइसिंग क्या रहती है, तो आने वाले टाइम में इसकी बात करेंगे। और इसी के साथ ही Realme GT Neo, Realme का जो फ़ोन है ना GT Neo, अभी 31 मार्च को ग्लोबली लॉन्च होने वाला है और डेफिनेटली जो फ़ोन इंडिया में आएगा, क्योंकि GT, GT Neo ये अलग अलग सर्टिफिकेशन वेबसाइट IMEI database में पकड़े जा चुके हैं और अप्रैल के महीने में कन्फर्म में आएंगे। GT Neo की खास बात होगी डायमेंसिटी 1200 चिप और इसके अंदर आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा, काफ़ी सारी दूसरी चीज़ें भी देखने को मिलेंगी। तो देखते हैं क्या रहता है। हालांकि इसके अंदर आपको USB type C port, three point five M M audio jack भी देखने को मिलेगा, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। यहाँ पे Realme Dare to Live की ब्रांडिंग होगी, लेकिन इस बार अलग टाइप की ब्रांडिंग है। पीछे का जो कलर्स का डिज़ाइन वो काफ़ी ज़्यादा अलग है। UFS 3.1 storage और LPDDR5 RAM देखने को मिलेगी, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का एमोलेड डिस्प्ले। देखते हैं किस कीमत में आता है। क्या इसकी जो कीमत है वो तीस हज़ार से कम होती है, क्योंकि तीस हज़ार पर Realme X7 बैठा है, या फिर ये लोग क्या करें कि Realme X7 Pro जो बैठा हुआ है तीस हज़ार पे, उसकी कीमत कम कर दें और तीस पैंतीस के अराउंड में ये Realme GT Neo ले आए और चालीस के आसपास ये लोग अपना Realme GT लेके आ जाए। काफ़ी सही कहानी होगी। तो देखा है तो काफ़ी सारे और भी जो फ्लैगशिप लेवल के फ़ोन्स वो लॉन्च हो सकते हैं। और इसके साथ ही बात करें तो Moto G100 है ना, ये एक स्नैपड्रैगन 870 वाला फ़ोन है जो कि 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट वाले डिस्प्ले ऑफ 5G के साथ लॉन्च हुआ था चाइना में Moto Edge S नाम से। उस समय हम लोग सोच रहे थे कि मैं twenty one, twenty two, twenty three thousand होगी, और अभी इसे यूरोप में लॉन्च किया गया है पूरे 500 यूरोस का, चालीस फोर्टी फोर थाउजेंड के अराउंड इसकी कीमत पहुंच जाती है। एक बात बता देना चाहता हूँ, हमेशा यही होता है कि जब आप चाइना में कोई प्रोडक्ट लॉन्च होता है उसकी जो कीमत रहती है वो काफ़ी ज़्यादा कम रहती है, लेकिन जब यूरोप में कोई प्रोडक्ट लॉन्च रहता है तो उसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा रहती है। इंडिया में इन दोनों के बीच की रहती है। तो डेफिनेटली चाइना में अगर कोई फ़ोन लॉन्च हो रहा है तो आप इसे ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इंडिया में उसी कीमत पे लॉन्च होगा, उससे वो ज़्यादा कीमत पे होने वाला है। और ये जो जी हंड्रेड, ये अगर बाहर इन्होंने फोर्टी पाँच सौ यूरोज़ का किया, अराउंड फोर्टी फाइव थाउजेंड कीमत का किया अगर उन्होंने बाहर, तो यहाँ पे ये हो सकता है कि जब ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च हो तब इसकी कीमत मतलब कम करके लिया थर्टी फाइव थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड ये हो सकता है। लेकिन हाँ, चाइना जितनी तो नहीं होने वाली। खैर ये बात हुआ थी जी वन हंड्रेड की, और ऐसे ही जी फिफ्टी भी रिलीज़ किया उन्होंने, वो भी नाइन्टी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। और देखा तो ये टू फिफ्टी यूरोज़ का फ़ोन है जिसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन फोर एट्टी चिपसेट देखने को मिलता है। तो मेरे को लगता है कि इस चिपसेट के साथ अगर ये फ़ोन अगर इंडिया में आएगा तो पंद्रह हज़ार रुपये का प्राइस पॉइंट टच करेगा, क्योंकि फोर एट्टी स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू के ऊपर है और ऑलरेडी मोटो जी थर्टी बैठा हुआ है, तो उसके ऊपर आपको प्लेस होते हुए देखने को मिलेगा। लेकिन देखने वाली बात है क्या Motoorla से इंडिया में लाती है कि नहीं लाती, सबसे बड़ा सवाल तो ये होगा। खैर ये सारी बातें यहाँ पे ख़त्म हो जाती। चलिए आप बात करते हैं अब आप लोग के कुछ कमेंट्स के बारे में। तो यहाँ आज रवि भाई का सवाल है कि bro waiting for OnePlus nine R, आप बोल रहे हैं कि 5G में कुछ कॉम्प्रोमाइज़ किया क्योंकि उसमें 5G नहीं है क्या? एग्जैक्टली देखो नाइन आर एक अच्छा फ़ोन है, मैंने ऐसा नहीं बोला, बस क्या है कि उसकी कीमत जितनी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं उससे थोड़ी सी ज़्यादा है। वहीं बात करें आपके 5G वाले सवाल की, ये मैंने बोला था उसके अंदर 5G का सिर्फ सिंगल बैंड सपोर्ट करता है जो कि है एन सेवेंटी एट। एन सेवेंटी एट जो है वो थर्टी फाइव हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे काम करता है। इंडिया में थर्टी फाइव हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की जो फ्रीक्वेंसी है वो रिजर्व करके रखी गई है मिलिट्री यूज़ के लिए। तो प्रोबेबिलिटी ऐसी कि इंडिया में अगर 5G रोल आउट होता है तो शायद उस फ्रीक्वेंसी पे ना चले, इस कारण से हो सकता है कि शायद आप लोग उस फ़ोन के अंदर 5G का मज़ा ना ले पाओ। ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है जो कि ध्यान में रखना है, क्योंकि सिर्फ एक 5G बैंड का सपोर्ट है। अगर मल्टीपल 5G बैंड का सपोर्ट होता फिर ये चिंता खत्म हो जाती, लेकिन सिर्फ सिंगल बैंड है, ये एक प्रॉब्लम हो सकता है। और हो सकता है कि 5G के नाम पे जब ये एक बैंड दे रहे हैं तो हो सकता है कि मान लो चलो सारी चीज़ें रिजॉल्व हो जाती है और इंडिया में एन सेवेंटी एट पे आपको देखने को मिलता है। तो एन सेवेंटी एक ऐसा कॉमन 5G बैंड है, हर मोबाइल फ़ोन उसे यूज़ करेगा। तो हो सकता है कि जब 5G के डिवाइसेस ज़्यादा हो जाए तो आप अपने फ़ोन पर 5G का मज़ा उतने अच्छे तरीके से ना ले पाएँ। सिर्फ एक चीज़ है, मतलब कहने का मतलब ये कि इसमें सिर्फ एक नाम का 5G दिया है, इसके अंदर आप 5G सोच के अगर आप इस फ़ोन को लेना चाहते हैं तो बिल्कुल मत लीजिए। अगर आप 5G सोच के इस फ़ोन को ले रहे हैं, मतलब इसके अलावा और भी अगर फीचर आपको लगता है कि हाँ ऑक्सीजन ओएस ठीक लग रहा है, कैमरा वगैरह ठीक लग रहा है, ओ I S मिल रहा है, एक डिसेंट प्रोडक्ट मिल रहा है सिक्सटी फाइव वॉट की चार्जिंग के साथ, वन प्लस का ब्रांड मिल रहा है, चालीस हज़ार तक खर्च कर सकते हो। डेफिनेटली मेरा सजेशन होगा कि कोई डिस्काउंट वगैरह ऑफर लगा देना। तो मेरे हिसाब से एस बी I का कार्ड लगेगा, फोर्टीन अप्रैल से इसकी सेल होगी तो दो हज़ार रुपये कम हो जाएगा प्राइस। तो जी हाँ, ये कहानी हो जाती है इसकी। तो दोस्तों आज के शो में बस इतना ही। अगर वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.